दोस्तों, अब हम महात्मा गांधी के बारे में पढ़ेंगे। महात्मा गांधी को भारत का राष्ट्रपिता कहा जाता है और भारतीय जो राष्ट्रीय आंदोलन हुआ है उसमें 1915 के बाद जो कुछ भी घटित हुआ है उसके केंद्र में कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से महात्मा गांधी रहे हैं। महात्मा गांधी की लड़ाई न केवल भारत में थी बल्कि उन्होंने अफ्रीका में अफ्रीका में भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। तो महात्मा गांधी एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और अपने शुरुआती दिनों में अफ्रीका में अंग्रेजों को धूल भी चटाई थी। तो जब वो भारत 1915 के करीब लौटे तो उनका स्वागत बहुत ही जोर शोर से हुआ। क्यों? क्योंकि महात्मा गांधी ही एक ऐसे व्यक्ति थे जो कहीं ना कहीं अंग्रेजों को परास्त करने में या अंग्रेजों से अपनी बात मनाने में सफल रहे थे। और गांधी जी ने फिर लगभग एक बार ही 1924 में बेलगांव में कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, आप तो जानते ही होंगे। और उसके बाद 1915 के बाद आने के बाद उन्होंने तीन आंदोलन चलाए। फिर उसके बाद असहयोग आंदोलन चलाया गया लगभग 1920 में, सॉरी हाँ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाया गया 1920 में। फिर उसके बाद सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चला 1930 में और फिर 1942 में एक और आंदोलन चला क्विट इंडिया मूवमेंट। और उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की जब आज़ादी मिली तो महात्मा गांधी का उसमें बहुत बड़ा योगदान माना जा सकता है। तो चलिए थोड़ा सा इनके जीवन परिचय के बारे में देख। तो मोहनदास करमचंद गांधी अर्थात महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को काठियावाड़ गुजरात में पोरबंदर सुदामी सुदामापुरी नामक स्थान पर एक धार्मिक विचारधारा वाले वैष्णव संत के कुल में हुआ था। उनके पिता करमचंद गांधी जी राजकोट के प्रधान दीवान थे तथा उनकी सदाचारिता एवं निष्पक्षता का बड़ा बोलबाला था। उनकी माता पुतलीबाई एक साधु प्रवृत्ति की अत्यंत धार्मिक महिला थी, जिनकी धर्मनिष्ठा का प्रभाव आगे चलकर गांधी जी पर पड़ा। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा श्रवण पितृभक्ति नाटक से यह सीखा कि यदि इंसान को किसी की नकल करनी हो तो ऐसे प्रसंगों की करे जिससे व्यक्ति का नैतिक विकास हो। यही नहीं, बचपन में उनके द्वारा देखे गए सत्यवादी हरिश्चंद्र के <clears throat> नाटकों पर भी उन पर काफी प्रभाव रहा। सन अठारह सौ सतासी में मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद अगले वर्ष बैरिस्टर के अध्ययन के लिए लंदन चले गए। विलायत जाने के पहले माताजी के सम्मुख उन्होंने शपथ ली थी कि मैं तीन वस्तुएं मद्य, मांस और नारी का सेवन नहीं करूंगा, और उन्होंने उसका पालन भी किया। तो एक प्रसंग चल रहा था जब मैं कॉलेज समय में था, तो पूछा गया, मतलब एक काइंड ऑफ संगोष्ठी थी गांधी जी के जन्मदिन के अवसर पर, तो उसमें यही प्रश्न उठ कर के आया कि गांधी और एक सामान्य व्यक्ति में क्या अंतर है।
तो एक कोई महा महा काइंड ऑफ वहाँ पर जो विद्वान टाइप के व्यक्ति आए हुए थे, प्रोफेसर थे, तो उन्होंने ये बताया कि गांधी जो एक बार कर लेते थे, अगर वो गलत रहता था तो दोबारा वो उसे नहीं करते थे। और एक सामान्य व्यक्ति अगर कोई चीज़ गलत है तो उसको बार बार दोहराता है। तो अगर एक सामान्य व्यक्ति को पता चला है कि दारू पीना गलत है तो उसे बार बार वो करता रहेगा। लेकिन अगर गांधी जी होंगे, खैर उन्होंने मद्य, मांस और नारी से हमेशा दूरी रखी, लेकिन इन केस अगर गांधी जी एक बार दारू का सेवन कर लेंगे तो दोबारा जीवन में कभी नहीं करेंगे। तो गांधी और सामान्य व्यक्ति में यही अंतर है। एक व्यक्ति को महान क्या बनाता है? आप अपने जो प्रकरण है उनसे सीखिए, आप आप अपनी गलतियों से सीखिए, ऐसा नहीं कि आप बार बार वही गलतियां दोहराएं। तो गांधी जी एक बार वही गलती दो बार नहीं दोहराते। विलायत में शपथ ने तथा सत्यनिष्ठा, सादे जीवन व आस्तिकता ने सभी प्रकार के प्रलोभनों से उनकी रक्षा की। यहाँ रहते हुए उन्होंने बाइबल का अध्ययन किया। इसके अंतर्गत न्यू टेस्टामेंट में अहिंसा का प्रतिपादन करते हुए ईसा द्वारा पर्वत पर दिए गए प्रवचन यानी सरमन ऑन द माउंट का उन पर बेहद प्रभाव पड़ा, जिसने उन्हें सत्याग्रह के मूल्य के प्रति जागरूक किया। गीता का परिचय उन्हें सर्वप्रथम एडविन अर्नोल्ड के इस ग्रंथ के अनुवाद स्वर्गीय संगीत यानी सॉन्ग ऑफ सेलेस्टियल से मिला। वे उस पर मुग्ध हो गए और गीता को उन्होंने अपने जीवन की मार्गदर्शिका बना लिया। 10 जून 1890 को उन्हें बैरिस्टर की उपाधि मिली और 12 जून को स्वदेश के लिए रवाना हो गए। विलायत से लौटने के बाद पहले राजकोट में, उसके बाद मुंबई में उन्होंने वकालत का काम किया, किंतु वह मुंबई का मुंबई का जो व्यय था अधिक होने के कारण वो पुनः राजकोट लौट आए। यहाँ पोरबंदर की एक फर्म में अपना मुकदमा लड़ने के लिए गांधी जी को अठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका भेजा गया। दक्षिण अफ्रीका में भारतीय प्रवासियों के प्रति हो रहे दुर्व्यवहार को देखकर उन्हें बहुत आघात लगा और इसी कारण 1904 से 1915 तक गांधी जी ने अनेक बार सत्याग्रह किया। गांधी जी अपने जीवन के अगले 22 वर्ष यानी अठारह सौ तिरानवे से 1915 तक यहीं रहे। इसी समय उनके मौलिक सिद्धांतों यानी निष्क्रिय प्रतिरोध यानी पैसिव रेजिस्टेंस सत्याग्रह की पद्धति का आविष्कार और प्रयोग हुआ। गांधी जी को दक्षिण अफ्रीका में रहते हुए वहां की समस्याओं की, सरकारी नीतियों की अच्छी अच्छी जानकारी हो गई। वो मुकदमा समाप्त होने के बाद कुछ समय भारत में रहना चाहते थे। इसी बीच उन्होंने समाचार पत्रों में यह पढ़ा कि नेटाल सरकार भारतीयों को मताधिकार से वंचित करने के लिए एक कानून बनाने वाली। गांधी जी ने समाचार पढ़ते ही भारत का विचार छोड़ दिया और इस विषय में आंदोलन चलाने के लिए नेटाल इंडिया कांग्रेस की स्थापना का सुझाव दिया। दक्षिण अफ्रीका में रहते हुए गांधी जी ने अपने सिद्धांतों का विकास और प्रयोग किया। अपने आदर्शों और सिद्धांतों को क्रियात्मक रूप देने के लिए डरबन से कुछ मील दूर एक आदर्श कृषि बस्ती स्थापित। याद रखिएगा, इसको ध्यान से देखते जाइएगा। गांधी जी के अब 1915 से बाद के जो उनका जीवन है उससे कम क्वेश्चन आते हैं, उनके उसके पहले वाले से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि इसके बारे में लोग ज़्यादा पढ़ते नहीं। तो इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा या अच्छे से ध्यान से सुन लीजिएगा। वहाँ पर गांधी जी फिनिक्स आश्रम तथा टॉलस्टॉय फार्म की स्थापना भी इन्हीं सिद्धांतों के अनुरूप करते हैं। फिनिक्स आश्रम उनका पहला आश्रम था। यहाँ प्रत्येक आश्रमवासी को अपने हाथ से सब काम करते हुए व्यक्तिगत श्रम एवं सहयोग के आधार पर काम करना पड़ता था। 1906 व 1907 में ट्रांसवाल की सरकार ने वहां पर भारतीयों के प्रवेश रोकने के लिए कानून बनाए। गांधी जी ने इन कानूनों का विरोध एक आंदोलन इन कानूनों के विरुद्ध एक आंदोलन का संचालन किया एवं उसका नेतृत्व भी किया। इस आंदोलन के लिए सत्याग्रह शब्द का आविष्कार किया गया। अंत में 1914 में दक्षिण अफ्रीका की सरकार ने भारतीयों के विरुद्ध बनाए अधिकांश कानूनों को रद्द कर दिया। सत्याग्रह में सफलता पाने के बाद गांधी जी वापस लौट आए। भारत में अगले तैंतीस वर्ष तक यानी उन्नीस सौ पंद्रह से उन्नीस सौ तिरालीस तक गांधी जी भारत के स्वतंत्रता संग्राम व जन कल्याण के कार्यों में लगे रहे। भारत आकर उन्होंने 1915 में अहमदाबाद में साबरमती नदी के तट पर अपना एक आश्रम स्थापित किया। उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में भारतीयों को अंग्रेजों की सहायता करने के लिए भी प्रेरित किया था। फिर 1917 में भारत में सर्वप्रथम उन्होंने बिहार के चंपारण जिले में अपने सत्याग्रह का पहला सफल प्रयोग नील की खेती करने वाले भारतीय कृषकों पर गोरों द्वारा किए जाने वाले अत्याचार के विरुद्ध किया था। फिर 1919 में गांधी जी ने नागरिकों को मौलिक स्वतंत्रताएं छीनने वाले रोलट एक्ट का शांतिपूर्वक प्रतिरोध करने का आंदोलन किया। 30 मार्च से 6 अप्रैल 1919 तक इस कानून के विरुद्ध सारे देश में हड़तालें की गईं। 13 अप्रैल को अमृतसर में जलियांवाला हत्याकांड हुआ था। इससे देश में ब्रिटिश सरकार के अत्याचारों के विरुद्ध तीव्र रोष उत्पन्न हुआ। देश की सबसे बड़ी संस्था कांग्रेस ने महात्मा गांधी के नेतृत्व में स्वराज प्राप्ति के लिए शांतिपूर्ण तथा सत्ययुक्त अहिंसात्मक असहयोग आंदोलन चलाया था। असहयोग आंदोलन का जो मेन मोटिव ये था कि हमें अंग्रेजों के साथ अब किसी प्रकार का सहयोग नहीं करना है। ना तो हम उनकी स्कूलों का उपयोग करेंगे, ना तो हम उनके न्यायालयों का उपयोग करेंगे, ना तो हम उनके पुलिस का उपयोग करेंगे, ना तो हम उनके कपड़ों का उपयोग करेंगे। हम अंग्रेजों से कुछ नहीं लेंगे, ना तो उनको कुछ देंगे ना कुछ लेंगे। हम अपने स्वयं के स्कूल बनाएंगे, स्वयं के न्यायालय बनाएंगे, स्वयं की पंचायत बनाएंगे, स्वयं का ही जो करना है करेंगे। हम आपका कोई सहयोग नहीं करेंगे, आपके साथ कोऑपरेट ही नहीं करेंगे। सबसे बड़ी बात यह है। गांधी जी इस आंदोलन को पूर्णतः अहिंसात्मक रखना चाहते थे, किंतु गोरख जिले में चौरा चौरी आदि कुछ स्थानों पर हिंसात्मक घटनाएं हुई। इस पर गांधी जी ने 1922 में इस आंदोलन को वापस ले लिया। इसके अतिरिक्त गांधी जी ने हिंदू मुस्लिम एकता पर बहुत बल दिया, क्योंकि वो जानते थे कि राष्ट्र की एकता के लिए इन समुदायों का बंधुत्व बहुत जरूरी है। इसलिए उन्होंने भारतीय मुसलमानों के खिलाफत आंदोलन के विचारों का समर्थन किया था।
1930 में गांधी जी ने पूर्ण स्वराज की प्राप्ति के लिए नमक कर आदि सरकारी कानून तोड़ने की दृष्टि से सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया था, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट चलाया था। इसकी समाप्ति 1931 में गांधी इरविन समझौते से हुई थी और इसी के बाद गांधी जी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेने के लिए गए थे, जो कि सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी। 1931 में था। 1932 में वो तीसरे, वो दूसरे व तीसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए इंग्लैंड गए थे। जब इनमें असफलता हाथ लगी तब उन्होंने कहा कि भारत जाकर वो असहयोग शुरू करेंगे। भारत पहुंचते ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। 1933 में उन्हें कारागार से छोड़ दिया गया। उसके बाद कुछ वर्षों तक उन्होंने हरिजन कल्याण के कार्य में अपना समय व्यतीत किया। फिर गांधी जी 1922, 1930, 1933 तथा 1942 में बंदी बनाए गए। तो ये क्रम याद रखिएगा, 1922 में बनाए गए, 1930 में बनाए गए, 1933 में तो बनाए ही गए थे और 1942 में बनाए गए। तो 1942 और 33 का तो याद रहता है, 1930 का और 1922 का याद नहीं रहता है। तो ये भी याद रखिएगा कि 1922 और 30 में बनाए गए थे। 1942 में गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन का उद्घाटन किया। ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी और कांग्रेस के समेत अन्य सभी नेताओं को बंदी बना लिया। अंत में गांधी जी और कांग्रेस के प्रयत्नों के फलस्वरूप 15 अगस्त 1947 को भारत को स्वतंत्रता मिली। लेकिन इसके बाद देश में हिंदू मुस्लिम संघर्ष चरम पर पहुंच गया। गांधी जी ने सांप्रदायिक विद्वेष की अग्नि शांत करने के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी और 30 जनवरी 1948 को प्रार्थना सभा जाते समय गांधी जी की नाथूराम गोडसे ने गोलियां चलाकर उनकी हत्या कर दी। उनके निधन पर विश्व के महान वैज्ञानिक आइंस्टाइन ने कहा कि आगे आने वाली पीढ़ियां शायद ही विश्वास कर सकेंगी कि उन जैसा हाड़ मांस का पुतला कभी इस पृथ्वी पर पैदा हुआ था। उन, उनके कार्य इतने महान थे कि लोगों को उन पर भरोसा ही नहीं होगा कि एक ऐसा व्यक्ति भी हुआ करता था कभी क्या। डॉक्टर स्टैनले जोन्स ने लिखा कि हत्यारे की गोलियां महात्मा गांधी जी के और उनके विचारों का अंत करने के लिए चलाई गईं, परंतु उसका परिणाम यह हुआ कि वो विचार स्वच्छंद हो गए और मानव जाति के लिए मिसाल बन गए। हत्यारे ने महात्मा गांधी जी की हत्या करके उन्हें अमर बना दिया। मृत्यु से वो अपने जीवन की अपेक्षा अधिक बलशाली हो गए। यही बात है कि आप किसी के किसी के शरीर को मार सकते हैं, लेकिन आप उनके विचारों को नहीं मार सकते। क्योंकि आपने एक व्यक्ति को मारा तो फिर वो व्यक्ति अमर हो गया, उसके विचार अमर हो गए। नेहरू हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है, जब गांधी जी की मृत्यु हुई थी तब उन्होंने कहा था। गांधी युग ये 1920 से 1948 तक रहा। गांधी जी उन्नीस गांधी जी अठारह सौ तिरानवे से 1915 तक दक्षिण अफ्रीका में रहे। 9 जनवरी 1915 को भारत लौटे, इसलिए 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो जो विभिन्न विद्वान हैं उन्होंने गांधी जी को क्या उपाधि दी है उसको देख लेते हैं। तो बापू ये पंडित नेहरू कहते थे।
राष्ट्रपिता ये सुभाष चंद्र बोस का दिया हुआ पदवी है। महात्मा ये रविन्द्रनाथ टैगोर कहते थे और उन्होंने चंपारण आंदोलन की सफलता के बाद उनको महात्मा कहना स्टार्ट किया था। वन मैन आर्मी ये माउंट बेटन क्या बोला करते थे। देशद्रोही फकीर ये चर्चिल बोला करता था। अर्धनंगा फकीर ये फ्रैंक मॉरिस बोला करता था और प्रोफेशनल लीडर ये रोमान या रोमा रोला बोला करता था। गांधी जी भारत की पहली सार्वजनिक सभा के तहत फरवरी 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन में भाग लेते हैं। लुई फिशर, असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन का एक युग था। असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन का एक युग था। मैकडोनाल्ड पंचाट के विरुद्ध यरवदा जेल में पुणे में उन्होंने आमरण अनशन किया था और उसके बाद पूना समझौता हुआ था गांधी और अंबेडकर के मध्य। गांधी जी के आंदोलन तो 1917 में उन्होंने चंपारण सत्याग्रह बिहार में किया था। यह प्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन था। राजकुमार शुक्ल का इसमें बुलावा आया था। तिनकठिया पद्धति के विरुद्ध ये आंदोलन चला था। 2017 में इसकी शताब्दी मनाई गई थी। फिर 1918 में अहमदाबाद मिल हड़ताल हुई थी प्लेग बोनस को लेकर, ये प्रथम भूख हड़ताल थी। 1918 में खेड़ा सत्याग्रह हुआ, गुजरात का ये प्रथम असहयोग आंदोलन था। गांधी जी इस समय गुजरात किसान संघ के अध्यक्ष थे। 1919 में रोलट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह ये प्रथम जन आंदोलन था। 6 अप्रैल 1919 को देशव्यापी हड़ताल का आयोजन किया गया। रोलट एक्ट व जलियांवाला वाला हत्याकांड के बाद उन्होंने केसरे हिंद बोआर युद्ध पदक व जुलू विद्रोह पदक लौटा दिया था। 1915 में केसरी हिंद की उपाधि उन्हें ब्रिटिश सरकार ने बोआर युद्ध के दौरान उनकी ब्रिटिश समर्थक सेवाओं के लिए दी थी। 1919 में खिलाफत आंदोलन में उन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया गांधी जी ने। फिर 1920 में गांधी जी ने अहमदाबाद में गुजरात विद्यापीठ की स्थापना की थी। कब? 1920 में। 1920 से 22 असहयोग आंदोलन में बीता। चौराचौरी कांड हुआ फरवरी 1922 में, उसके बाद इसको वापस ले लिया गांधी जी से। हालांकि इसका विरोध तत्कालीन जो समय के नेता थे, फॉर एग्जाम्पल जो युवा नेता थे, सुभाष चंद्र बोस, नेहरू जी, इन सब ने विरोध किया था कि गांधी जी आप क्या कर रहे हो, आंदोलन क्यों वापस ले रहे हो। लेकिन गांधी जी ने कहा नहीं, आंदोलन लेना है तो लेना। आपने, हमने कहा था कि हिंसा मत करना, बार बार समझाया था कि हिंसा मत करना, लेकिन हिंसा क्यों किया आपने, पहली चीज। दूसरी चीज, आंदोलन कब से कब से चल रहा था, दो साल हो गए थे आंदोलन को। गांधी जी को एक स्ट्रेटजी पता थी। क्या स्ट्रेटजी पता थी कि लोगों को कुछ समय के लिए तो आप उत्तेजित कर सकते हो या लोगों को किसी आंदोलन में झोंक सकते हो, लेकिन धीरे धीरे लोग अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में फिर से लौटने लगते हैं। तो अभी जो किसान आंदोलन हुआ तो लंबा खिंच गया, तो इसे काइंड ऑफ भले किस फॉर्म वापस ले लिए गए, लेकिन किसान आंदोलन की जो परिणति होनी चाहिए वो नहीं हो पाई, क्योंकि जितना लंबा आंदोलन चलेगा उससे लोग उतना ज़्यादा बिछड़ते जाएंगे। तो गांधी जी को ये चीज़ पता थी, तो गांधी जी आंदोलन करते थे। उन्नीस सौ बीस से बाईस में किया असहयोग आंदोलन, फिर रुक गए। फिर आठ साल उन्होंने कंस्ट्रक्टिव वर्क किया, लोगों के घर गए, लोगों की समस्याएं समझी, अपने आप को मजबूत किया, समाज को मजबूत किया, समाज सेवा की। उन्होंने देखा फिर से परिस्थिति गर्म है, लोहा गर्म हो गया था 1930 में, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस फेल हो चुकी थी। फिर उन्होंने नॉन कॉपरेट सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट लाया, यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन लाया। उसकी असफलता के बाद या उसको भी एक दो साल चलाने के बाद उनको लग गया कि अब जनता एग्जॉस्ट हो गई है, तो उन्होंने उसको छोड़ दिया। फिर 10 साल वो चुप रहे और जब द्वितीय विश्व युद्ध छिड़ा, उन परिस्थितियों को देखते हुए अंतिम अंतिम में उन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट चलाया। अच्छा, गांधी जी ने क्विट इंडिया मूवमेंट में कहा कि करो या मरो, डू और डाई। तो इससे एक प्रश्न उठता है कि क्या गांधी जी वास्तव में अहिंसावादी थे? तो ऐसा नहीं था। गांधी जी को भारत की परिस्थितियां पता थी। गांधी जी को यह पता था कि अगर हम अंग्रेजों के सामने हिंसा करने जाएंगे तो हम उनसे जीत नहीं पाएंगे। हमारे पास क्या था? हमारे पास तलवारें थी, भाला था, तीर कमान थे, हमारे पास कोई सोफिस्टिकेटेड हथियार नहीं थे, तो अंग्रेजों से हम जीत तो सकते थे नहीं एज आ पब्लिक। हमारे पास कोई सेना नहीं थी, हमारे पास कुछ नहीं था, तो अंग्रेज पीट ही देते हमको। तो उनको पता था कि पहले आप अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह क्रिएट करो। हर व्यक्ति के अंदर <clears throat> ये भावना आ जानी चाहिए कि अंग्रेज हमारे दुश्मन है। पहले लोगों को लगता था, नरमपंथी क्या बोल रहे थे, अंग्रेज हमारे, हमारा उद्धार कर रहे हैं। तो लोगों को पहले समझ में तो आना चाहिए कि इनका चेहरा कितना भयावह है। वही ग्रामसी की बात, पहले आप वार ऑफ मैनूवर लड़ो, आप लोगों को समझाओ, सॉरी वार ऑफ पोजीशन लड़ो, आप लोगों को समझाओ कि ये हमारे हित के लिए नहीं है, अंग्रेज हमारा हित ना हो कर रहे हैं, सारा पैसा लूट के कहाँ ले जा रहे हैं, इंग्लैंड ले जा रहे हैं, ये अपना पेट भर रहे हैं, भारतीयों को कुछ नहीं मिल रहा है। पहले ये समझाना पड़ा कि अंग्रेजों का चेहरा ये हमारा कोई हित करने ना हो आए हैं, ये हमको लूटने आए हैं। तो गांधी जी को 20-30 साल तो यही समझाते लग गया। जब भारत के लोग समझ गए, भारत की सेना समझ गई, विद्रोह हो गया। यही बात होती है। तो बार ऑफ पोजीशन से, ग्रामसी के बार ऑफ पोजीशन से, जहां पर आप लंबी संघर्ष अपने जो अपने खुद की मीडिया बनाते हैं, अपने खुद की विचारधारा बनाते हैं और लोगों को समझाते हैं, जो एक काउंटर हेजमनी क्रिएट करते हो आप। तो हाँ, 20 साल गांधी जी ने काउंटर हेजमनी क्रिएट की अंग्रेजों के खिलाफ। जब काउंटर हेजमनी तैयार हो गई तो वार ऑफ मैनूवर, यानी कि अब सीधे आप डायरेक्ट युद्ध में आ जाए, करो या मरो की बात करने लगो। देखो, गांधी जी कोई सोफिस्टिकेटेड नेता नहीं थे, वो स्ट्रेटजिस्ट थे, रणनीतिकार थे। उनको रणनीति पता थी, लोगों की मानसिकता पता थी। भाई साहब, उन्होंने 22 साल अफ्रीका में खाक छानी है। वो व्यक्ति कितना महान होगा, वो व्यक्ति, उसकी दूरदर्शिता कितनी होगी। और आप ये सोचो कि गांधी जी की हमेशा वो लड़ते रहे, अहिंसा के खिलाफ, मतलब हिंसा के खिलाफ वो लड़ते रहे। वो अहिंसा चाहते थे अपने जीवन में कि अहिंसा, अहिंसात्मक तरीके से हम आज़ादी लेंगे। लेकिन 1946 में जब बंगाल में कत्लेआम होता है, पूरे आज़ादी के समय, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत विभाजन के समय पूरे भारत में कत्लेआम होता है। सोचो उस व्यक्ति का ख्वाब कितना टूटा होगा, व्यक्ति कितना कमजोर, कितना अंदर से अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा होगा कि मेरे देखते देखते मेरे जो सपने थे, जो मैंने सोचा था कि मैं इस तरह भारत बनाऊंगा, सब कुछ खत्म हो गया। वो जिंदा रहेगा, जिंदा रहेगा, नहीं जिंदा रह सकता कोई व्यक्ति। तो गांधी उस विचारधारा का व्यक्ति था। चलिए थोड़ा सा बात आगे निकल गई, लेकिन गांधी जी के बारे में एक ओवरव्यू देना जरूरी था, जो पर्सपेक्टिव है। आप लोगों की शिकायतें रहती हैं कि समझाते नहीं हो सर, अब कोर्स को पूरा करना है, तो समझाना थोड़ा सा ठीक है, समझाएंगे तो फिर लंबा चला जाएगा, और वैसे भी आप लोग हमको पैसे तो देते नहीं हो समझाने का, तो ऐसे ही चलेगा। चलिए इसमें नेक्स्ट पॉइंट है कि उन्नीस सौ उनतीस और तीस में सविनय अवज्ञा आंदोलन तथा लाहौर अधिवेशन होता है उन्नीस सौ उनतीस में, और ये यहाँ पर पूर्ण स्वराज की मांग की जाती है। और इस लाहौर अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? नेहरू जी। नमक आंदोलन और दांडी यात्रा ये ग्यारह मार्च, याद रखिएगा ग्यारह मार्च उन्नीस सौ तीस को स्टार्ट हुई थी, है ना। आदर्श वाक्य क्या था? अंत तक लड़ो। तथा छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को नमक कानून लिटरली तोड़ा गया। तो दांडी यात्रा ग्यारह मार्च से स्टार्ट हुई, छह अप्रैल को नमक कानून तोड़ा गया। गांधी इरविन समझौता, या इसे दिल्ली समझौता भी कहा जाता है, पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था तथा उन्नीस सौ इकतीस में गांधी जी द्वारा सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया गया था। उन्नीस सौ बत्तीस में मैकडोनाल्ड का सांप्रदायिक पंचाट यानी मैकडोनाल्ड का जो कम्युनल अवार्ड है वो आता है और गांधी अंबेडकर के मध्य पूना समझौता होता है छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को। उन्नीस सौ बत्तीस में अंबेडकर ने पूना पैक्ट के बाद गांधी ने जीडी बिरला की अध्यक्षता में अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी संघ all India anti untouchability federation बनाया था। बाद में यह हरिजन सेवक संघ में बदल गया। अंबेडकर स्वर्ण हिंदुओं के बहुल्य की वजह से इस संघ को नापसंद करते थे। तो सॉरी, ये अंबेडकर इसमें सवर्ण हिंदुओं, सवर्ण हिंदुओं के बाहुल्य की वजह से इस संघ को पसंद नहीं करते थे। गांधी इरविन समझौते को नंबर एक सरोजिनी नायडू ने दो महात्माओं का मिलन कहा है। के एम मुंशी ने इसे युग परिवर्तन की घटना कही है। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में आईएनसी के एकमात्र प्रतिनिधि के तौर पर राजपूताना जहाज से गांधी जी ने इसमें भाग लिया था। उन्नीस सौ चालीस में उन्होंने व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन चलाया था। उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन और डू और डाई का नारा दिया। उन्नीस सौ बाईस में असहयोग आंदोलन का नारा था स्वराज एक वर्ष में।
सेल्फ या कि Swaraj in within one year. 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन में जो नारा था वह था अभी या कभी नहीं, और 1942 में करो या मरो का नारा था। मार्च 1922 में गांधी जी द्वारा यंग इंडिया समाचार पत्र में प्रकाशित लेखों को आधार बनाकर सरकार ने उन पर राजद्रोह का मुकदमा चलाया और 6 वर्ष का कारावास दिया। उन्हें यरवदा जेल में रखा गया और 1924 में रिहा किया गया। महात्मा गांधी को जो उपाधि मिली है रविन्द्रनाथ टैगोर, तो गांधी को महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने दी है, राष्ट्रपिता की उपाधि सुभाष चंद्र बोस ने दी है। गांधी जी केवल एक बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने 1924 में बेलगांव अधिवेशन में। फिर गांधी 1843 में एक भारतीय के मुकदमे की पैरवी हेतु दक्षिण अफ्रीका गए। वहां उन्होंने टॉलस्टॉय एवं फिनिक्स फार्म यानी आश्रम की स्थापना की तथा नस्ली एवं रंग भेद के विरुद्ध सत्याग्रह पद्धति का प्रयोग किया एवं नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की। गांधी ने सत्याग्रह पद्धति का प्रथम प्रयोग जोहानिसबर्ग में 1906 में किया था। ये क्वेश्चन आ चुका है, तो अब इसको याद रखिएगा। कहाँ किया था? जोहानिसबर्ग में 1906 में। गांधी ने 1919 में हिंद स्वराज, सॉरी 1909 में, ये भी क्वेश्चन आ चुका है 1909 वाला, हिंद स्वराज यह मूलतः गुजराती भाषा में लिखी थी, तो अब भाषा पूछ सकता है इसकी। यह अब्राहम लिंकन के यूएसए से प्रभावित रचना है। हिंद स्वराज पुस्तक बाद में अंग्रेजी में इंडियन होम रूल के रूप से प्रकाशित हुई। इस पुस्तक में गांधी ने दार्शनिक अराजकतावादी का प्रतिपादन किया है, दार्शनिक अराजकतावादी का सिद्धांत दिया है, यानी फिलोसॉफिकल एनार्किज्म। यहाँ पर ये कहते हैं कि राज्य एक सोललेस मशीन है और हमें राज्य को, राज्य का पतन करना पड़ेगा। 1927 में गुजराती में सत्य के साथ मेरे प्रयोग यानी माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ पुस्तक लिखी। यह गांधी की आत्मकथा ऑटोबायोग्राफी है। 1947 में इंडिया ऑफ माई ड्रीम्स पुस्तक लिखी। भारत पाक पुनर्विभाजन पर गांधी जी ने कहा कि यह आध्यात्मिक दुर्घटना है मगर आवश्यक थी।